नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आनंद विहार से सहरसा जा रही purabiya express के एस फोर बोगी में कल देर शाम आग लग गई और ये आग इतनी तेज़ थी कि लोग जो है ट्रेन से कूदने लगे। गनीमत ये रही कि ट्रेन जो है स्टेशन पर खड़ी थी। सिमरी बख्तियारपुर स्टेशन जैसे ही ट्रेन पहुंची, उसमें से जो एस फोर कोच है उसमें से आग की लपटें निकलने लगी। उसके बाद यात्रियों ने अपना अपना सामान लेकर कूदना जो है वो शुरू कर दिया। लेकिन ये हादसा बड़ा भी हो सकता था। अगर ट्रेन चल रही होती तो ये हादसा बहुत ही बड़ा हो सकता था, लेकिन गनीमत रही कि ट्रेन जो है वो स्टेशन पर खड़ी थी। अब ये हादसा हुआ कैसे, ये भी आपको ज़रा जान लेना ज़रूरी है। बताया गया, यात्रियों से जब बात की गई तो यात्रियों ने बताया, ट्रेन मानसी से निकलने के बाद धमारा घाट से पहले तीन बार वैक्यूम किया गया और पुल पर भी ट्रेन का को जो है वैक्यूम किया गया। पुल पर भी काफ़ी देर तक ट्रेन जो है वो खड़ी रही और सिमरी बख्तियारपुर आते आते रास्ते में भी कई बार वैक्यूम किया गया और सिमरी बख्तियारपुर स्टेशन पहुंचने से पहले भी वैक्यूम किया गया था। यही वो कारण था कि बार बार वैक्यूम किए जाने के बाद ये ट्रेन जो है आग के हवाले हो गई। बार बार वैक्यूम होने के बाद जो है ट्रेन चलने लगती थी, उसका वैक्यूम जो है वो नहीं निकाला गया और घिसटन की वजह से ट्रेन में धीरे धीरे आग की लपटें जो है वो बढ़ने लगी और सिमरी बख्तियारपुर स्टेशन आते आते ये लपटें जो है काफ़ी तेज़ हो गई। लोग लोग जो है सामान वामान लेकर के कूदने लगे। गनीमत रही कि लोगों की किसी तरह को कोई हादसा नहीं हुआ और लोगों की जान जो है वो बच गई, नहीं तो ये हादसा जो है काफ़ी बड़ा रूप ले सकती थी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर रेलवे की नाकामी नज़र आ रही है। जिस तरह से रात में ये ट्रेन शाम के वक्त ट्रेन आ रही थी तो आरपीएफ ज़रूर होता है ट्रेन के अंदर, लेकिन आरपीएफ ने ये ज़हमत नहीं उठाई कि बार बार जो वैक्यूम किया जा रहा है किस कारणों से किया जा रहा है, किस वजह से किया जा रहा है, छानबीन करनी चाहिए थी और वैक्यूम करने वाले को पकड़ करके जेल जेल जो है वो भेजना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं किया गया। बार बार वैक्यूम हुआ और इसके कारण ये बड़ा हादसा जो है वो होते होते टल गया। हालांकि ट्रेन की बोगी जो है वो जल गई, उसे सहरसा में आइसोलेशन में जो है दे दिया गया है। तो इस तरह की खबरें जो है बार बार आती है, लेकिन रेलवे जो है वो सजग नहीं होता है। स्टाफ जो है रेलवे के स्टाफ वो भी सजग नहीं होता है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bihar Express यूट्यूब चैनल।